नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके साथ मैं रोहित रंजन। और अब वक्त हो चुका है गर्दा उड़ाने का, क्योंकि देखिए यूपी के युद्ध में जनता का होता है मुद्दा और जनता ही उड़ाती है गर्दा। हम तो सिर्फ इतना कहते हैं Garda Uda Diya. और आज बारी है बस्ती की जनता की। जी हाँ, बस्ती की जनता, तपोभूमि बस, बस्ती, चीनी का कटोरा, ये बस्ती, और यहां की जनता ही आज उड़ाएगी गर्दा। तो तैयार है बस्ती? लग नहीं रहा भाई, इतनी कम एनर्जी में बस्ती में ऐसी तैयारी होगी क्या? तैयार है बस्ती? हाँ, इस बार लगा। और देखिए तैयारी की जहां तक बात हो गई है तो गर्दा उड़ाने की शुरुआत मैं सबसे पहले यहां से करता हूं। एक महाशय हमारे साथ हैं, उनको देख के लग ही नहीं रहा कि ठंड है, अभी भी नंगे पांव, ये समझेंगे कि गर्दा कैसे उड़ा रहे हैं। और सर हमारे साथ हैं, उनको देख के लग रहा है कुल्लू मनाली में खड़े हैं। तो ये कॉम्बिनेशन कैसे गर्दा उड़ाने वाला है? सबसे पहले आपसे सर, इस ठंड में ऐसे रूप में कुछ खास विषय?
हर व्यक्ति का सेंसिटिव अंग होता है नाक, और नाक में कोई क्या पहनता है, जिस तरीके से शरीर को ढालिए वैसे ढल जाता है। वैसे हमारा मानना है कि इस देश का किसान और नौजवान जो सिद्धांत पे चलता है वो सुदामा की तरीके से बदहाल है, और झूठ की खेती करने वाले हो, चाहे राजनीतिक दल हो, चाहे अधिकारी हो, चाहे व्यापारी हो, चाहे ठेकेदार हो, वो माला माल है।
तो ये नंगे पांव और सर पे बाल, वो मुझे पता चला कि आप बाल हर हफ्ते अपना साफ कर देते हैं, तो इसके पीछे कोई उद्देश्य, गर्दा उड़ाने की तैयारी क्या?
एकदम एकदम जो इस समय हमारे देश की सरकार है, प्रदेश की सरकार है, इस पार्टी में मैं 89 से 2017 तक रहा, लेकिन सिद्धांत की यह पार्टी 2017 में बस्ती के पांचों सीटों पे दल बदलुओं को टिकट दे देती है।
छोटा बोलिएगा सर, जल्दी।
इसके लिए जनता मायने नहीं रखती, और ऐसे लोग जो दागी होते हैं, और इसी का परिणाम है आज, इसी का परिणाम है कि शिक्षा चिकित्सा की हालत है पतली, किसान हुआ बदहाल। शिक्षा चिकित्सा की हालत हुई पतली, किसान हुआ बदहाल, और कर्मचारी अपने हक के लिए लड़ते, कौन यहाँ खुशहाल। इस दिशा में
Garda Uda Diya आपने।
मैं कहना चाहूंगा कि 95 में नमक एक रुपया किलो था, गेहूं साढ़े सात रुपया किलो था। आज नमक से, नमक गेहूं से महंगा हो गया, किसान कैसे खुशहाल होगा। हमारे
छोटा छोटा और भी लोग हैं सर, प्लीज मैं भाषण नहीं सुन पाऊंगा।
बस्ती में कार्डियोलॉजिस्ट नहीं है, रेडियोलॉजिस्ट पूरे यूपी के 80% चिकित्सालयों में नहीं है, तो चिकित्सालयों की स्थिति बदहाल है, शिक्षा की स्थिति बदहाल है, कर्मचारी अपने लिए परेशान है, नौजवान नौकरी के लिए परेशान
तो अब सर ये बताइए, ठंड तो बहुत है, इन्होंने तो कह दिया कि हमने कर लिया, लेकिन इस बार आप कैसे गर्दा उड़ाने वाले हैं?
देखिए, ठंड और गर्म का आपने उल्टा कर लिया, मुझसे पूछना चाहिए था कि ये आओ आप दोनों कैसे, दोनों अलग अलग हैं। मैं इनको बताऊं कि इन्होंने लोकसभा के चुनाव में अपनी पूरी लोकसभा के जितने भी प्रत्याशी से सबसे ज्यादा हाईएस्ट आपने अपना वो लगाया था, जिसमें सबसे ज्यादा इनके पास आय की संपत्ति थी, आपने लगाया था। लोकसभा के भी प्रत्याशी थे सुदामा जी, और हम हैं साधारण गरीब। इनको ये अमीर हैं इस नाते ठंडी नहीं लगती, हम गरीब हैं इस नाते हमको ठंडी लगती है। 200 किलोमीटर और 400 किलोमीटर हम लोग यहाँ 100-200 किलोमीटर मोटरसाइकिल से चलते हैं और ये ठंडक का मौसम है। एक घंटे पहले बारिश हो रही थी, आप नहीं आए थे, अभी कुछ देर बाद फिर बारिश होगी। ठंडक में बारिश हो तो सर को सुखाना, ऊपर से गंजा हो तो क्या।
अरे वाह, गर्दा उड़ा दिया। लेकिन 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 अरे भैया सबको मौका दूंगा, बोलने से कुछ नहीं होगा। देखिए सबसे पहले इनकी बात देखा है, जरा कैमरा लाइए भैया, कैमरा लाइए। पेंशन कोई भीख नहीं है, अधिकार हमारा है। शिक्षकों का जनपदों के अंदर स्थानांतरण का आदेश जारी करो, ये मांगे हैं। तो ये तख्तियां लेके जो गर्दा उड़ा रहे हैं, क्या मांगे?
हमारी मांग है पुरानी पेंशन। 28 लाख कर्मचारी हैं और 6 लाख शिक्षक। यही मुख्यमंत्री जो भी हमारे प्रदेश के बने, उन्होंने कभी भी हमारी इस पेंशन की लड़ाई को आगे नहीं बढ़ने दिया। उन, वो लोग एमएलसी बनते हैं, विधायक बनते हैं, तीन तीन पेंशन एक साथ लेते हैं, लेकिन जहां कर्मचारी शिक्षकों को पेंशन की बात आती है तो वहां उनको नई पेंशन देते हैं और नई पेंशन पूरी तरीके से शेयर मार्केट पर आधारित है जो कभी भी गिर सकती है। इसीलिए हमारा सरकार
सब बात आप बोल देंगे तो ये लोग नहीं बोल पाएंगे भैया, फिर दूसरे के पास चला जाऊंगा मैं। छोटा छोटा बोलिए, पहले बोला हूं तो आप कैसे गर्दा उड़ाएंगे?
इस शासन का पाँच साल बीतने को है और बेसिक शिक्षा में लगभग बहुत से ऐसे शिक्षक साथी हैं जो जनपद में ही रहकर डेढ़ सौ से दो सौ किलोमीटर का आना जाना रोज होता है, जिसमें उनको शारीरिक, मानसिक और आर्थिक समस्याएं आती रहती हैं। तो हमारा यही मांग है कि कम से कम ज़िले के अंदर स्थानांतरण किया जाए और शिक्षकों को राहत दी जाए।
आपकी क्या मांग?
हमारी मांग पुरानी पेंशन है और फ़र्क साफ है। इस सरकार में
फर्क साफ है। अच्छा,
है बिल्कुल। और देखिए, पहले पुरानी पेंशन मिलती थी, अब नहीं मिलती है। परिवार नियोजन भत्ता मिलता था, अब नहीं मिलता है। शिक्षा मित्रों का जो नियमितीकरण हुआ था, शिक्षक बने थे, उनका वेतनमान पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार हुआ था, अब वो पुनः पैंतीस सौ पे आ गए। तो फ़र्क साफ दिखाई पड़ रहा है। और इस तीनों कानून जो कृषि के कालो कानून थे, और जब सरकार ने इसको वापस लिया तो हम शिक्षकों और कर्मचारियों को लग गया कि सबसे सरकारें तानाशाह होती हैं, इनके केवल वोट की चोट ही समझ में आती है। तो इस बार हम लोगों ने मन बना लिया है, जो हमारी मांग मांगेगा वही प्रदेश पे राज करेगा।
वैसे आपने जो है फर्क साफ का जो है एक पार्टी का कैंपेन चल रहा है, फर्क साफ है, आपने फर्क साफ करके गर्दा उड़ा दिया। खैर आप, आपके पास भी तख्ती, छोटा कमेंट।
जी, मैं यहाँ ये चाहता हूँ, लगातार कर्मचारी हुए, शिक्षक हुए, साढ़े चार वर्षों से लगातार धरने पे हैं, अपनी मांगों मांगे के लिए लखनऊ में कई बार जा चुके हैं अपनी मांगों को लेकर, लेकिन सरकार इतना संवेदनहीन हो गई है, मांगों को सुनने के लिए तैयार नहीं है। लगातार हम आपके हर कार्यक्रम, हर योजनाओं को सफल बनाने के लिए दिन रात जुटे रहते हैं। हमारी एक छोटी सी भी मांग आप नहीं पूरी कर रहे हैं। पुरानी पेंशन के लिए तो हम लड़ ही रहे हैं, हमारा एक भी मांग, यहाँ तक कि अंतरजनपदीय स्थानांतरण पूरे साल में नहीं हुआ। हमारे ब्लॉक में शिक्षक तमाम जो है, जो बहुत दूर दूर है, उनका स्थानांतरण नहीं किया, डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर की दूरी तय करते हैं।
सर मेरा कंसर्न ये है कि स्वास्थ्य रिपोर्ट आई है, उत्तर प्रदेश पूरी तरह से फिसड्डी साबित हुआ है। कोरोना ओमिक्रॉन सर पर है, अगर दो हजार में परिवर्तन नहीं हुआ तो क्या फिर गंगा में लाशें बहेंगी?
स्वास्थ्य व्यवस्था इतनी खराब है, इतनी चरमराई हुई है कि हर आदमी डरा हुआ है। अगर परिवर्तन 2022 में नहीं हुआ तो क्या फिर गंगा में लाशें बहेंगी या नहीं बहेंगी?
कैसे गर्दा उड़ा रहे
गर्दा ये उड़ा रहे हैं कि अभी शिक्षकों की भर्ती हुई एससी और ओबीसी की बेसिक शिक्षा परिषद में, लेकिन मैं इतना सवाल करना या सवाल करना चाहूँगा कि सामान्य वर्ग के बच्चे जो प्रतियोगी परीक्षा पास होने के बावजूद और वैकेंसी पड़ी हुई है, परीक्षा पास हो चुके हैं, उनकी भर्ती नहीं की जा रही है और विधानसभा से लेकर शिक्षा मंत्री का घेराव कर रहे हैं और ये सरकार सवर्णों की पूर्ण रूप से उपेक्षा कर रही है। और इस चुनाव में एस सी एस टी एक्ट में हमारे जनपद के बहुत से लोग फर्जी मुकदमों में आज भी जेल में हैं और उनकी जांच होने के बाद जांच रिपोर्ट अभी तक खोली नहीं गई है और उन्हें निर्दोष साबित नहीं किया, जबकि वो निर्दोष।
हैं? रुक जाओ यार। हाँ हाँ भैया, कैसे गर्दा उड़ा रहे हो?
देखिए, रोजगार की मांग कर रहे हैं हम सब युवा हैं। कई बार विधानसभा के सामने गए, वहां लाठियों के अलावा रोजगार के नाम पर कुछ नहीं देती है सरकार। पूरी तरह फेल है और झुंझुना थमाई है युवाओं को। हम युवाओं गर्दा उड़ाएंगे।
हाँ,
मैं छात्र हूँ और मैं छात्रों की बात करूँगा क्योंकि ये सर, बिल्कुल छोटी बात करूँ, ये सरकार परीक्षा लीक करवा देती है छात्रों का, क्या कहते हैं, छात्रों के लिए उसका मुद्दा जो छात्रों का परीक्षा लीक हो जाता है, छात्रों की जीवन बर्बाद कर देती है ये सरकार।
छोटी बात करना भाई, लेकिन
और भत, और ये छात्रवृत्ति का जो मामला है छात्रों का, छात्रवृत्ति का कोई ऐसा कोई माहौल नहीं बन रहा है कि छात्रवृत्ति छात्रों को मिल पाए, इसलिए।
हाँ भैया, कैसे गर्दा उड़ा रहे हैं?
सर जनता का चुनाव है सर। अब जी सर।
जनता इसलिए तो गर्दा उड़ाएगी। तो मुद्दे क्या देख रहे हैं बस्ती में?
मुद्दे तो बहुत है सर, पाँच साल बीत गया कोई काम नहीं दिख रहा है। जी।
तो इसी मुद्दे पे गर्दा उड़ना है इस बार। अरे वाह,
ऐसा है, इसके पहले पिछली सरकार में यहाँ से पांच पांच मंत्री थे, लेकिन यहाँ पे न शिक्षा की कोई व्यवस्था थी, न मेडिकल कॉलेज था, न ही यहाँ पे को-, कोई चिकित्सा व्यवस्था थी। लेकिन ये दो साल की सरकार थी, तीन साल तो कोरोना ने खा लिया, उसके बाद भी पूरी सरकार ने यहाँ पे मेडिकल कॉलेज दिया और यहाँ पर पॉलिटेक्निक कॉलेज दिया और यहाँ पे लाइब्रेरी दिया, जगह जगह पे सड़कें हैं। और इस महामारी में
सर बस्ती में दो दो तीन चीनी का कटोरा बस्ती को कहा जाता था। बस्ती में जो जितनी चीनी मिले थे सबको बंद कर दिया गया है। रोजगार के मामले में सरकार फेल है। गड्ढा मुक्त सड़कों को लेकर के लोग आए थे, सारी सड़कें गड्ढा युक्त हैं। चलने में युवा और बेरोजगार पर तबाह परेशान है।
परेशान है। झोला में लगता है सब्जी लेकर आए, लोग बोलते बहुत महंगा हो गया है।